छोटी हरड़ के इतने फायदे हैं कि आयुर्वेद में इसके लिए कहा गया है, यस्य माता नास्ति तस्य माता हरित की कश्चित रुद्दे माता कश्चित ना हरित की, यानी जिसकी माता नहीं है उसके लिए छोटी हरड़ माता के समान है। इतनी ज़्यादा गुणकारी है और इसके इतने सारे फायदे हैं और बहुत ही कम कीमत में मिलने वाली छोटी हरड़ के कुछ ऐसे अनमोल नुस्खे आज आपके साथ शेयर करेंगे, जिन्हें प्रयोग करके आप हजारों रुपए के चूर्ण और मिलने वाली अंग्रेजी दवाइयों को जिनको प्रयोग करते हैं आप पाचन के लिए, उनके खर्चे से तो बच ही सकते हैं, साथ ही आपका स्वास्थ्य भी उत्तम बना रहेगा। पहला प्रयोग है, छोटी हरड़ को आप अरंडी के तेल में हल्का भून लें और भूनने के बाद में बारीक पाउडर बना के रखें और उसका सेवन करें रात्रि को सोते समय आधा चम्मच केवल। इसके द्वारा पेट की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। अगर किसी को सुबह पेट साफ नहीं होता है, बहुत जोर लगाना पड़ता है, कब्ज बनी रहती है, तो उसका ये रामबाण इलाज है। आपको अरंडी के तेल में इसे भूनकर रख लेना है। इसे हमेशा कोल्ड प्रेस्ड टेक्निक का ही कैस्टर ऑयल आपको लेना है। आपके लिए यहाँ पर चित्र डाल देते हैं, जिसे आप देखकर मार्केट से इसे परचेज कर सकते हैं। किसी भी बर्तन में गरम करें और हल्का गरम होने पर इसमें अपनी छोटी हरड़ को भून कर रखें। ठंडी होने पर उन्हें मिक्सी में पीस कर आप चूर्ण बनाकर रख सकते हैं। और टेस्ट के लिए इसमें चाहें तो आप मिला सकते हैं काला नमक या सेंधा नमक, जो भी चाहें, केवल टेस्ट के लिए। बाकी चाहें तो अकेले भी ले सकते हैं। पेट के लिए रामबाण है। इसमें पोषक तत्व तो होते ही हैं, पित्त का संतुलन भी बनाता है और बवासीर की बीमारी आपको जिंदगी में कभी होने नहीं देगा। और अगर किसी को हो गई है तो उसके रक्त स्राव को दूर करता है। इसके अलावा शरीर में कहीं भी सूजन हो या फिर घाव हो, उसमें फायदेमंद होता है। और अगर आप इसे चाहें तो गुनगुने पानी के साथ रात्रि के समय सोते समय लें, खास तौर से जाड़ों के मौसम में। गर्मियों में सादा पानी से भी ले सकते हैं। इसके सेवन से बढ़ते हुए असंतुलित वजन को ठीक किया जा सकता है, मेटाबॉलिज्म ठीक रहता है, गैस एसिडिटी अपच जैसी समस्याएं कभी भी नहीं होती हैं। जिन लोगों को एलर्जी है त्वचा संबंधी, वो हरड़ के फल को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और इसका सेवन दिन में दो बार नियमित रूप से करें। एलर्जी की समस्या दूर होगी। और इसी के काढ़े द्वारा ठंडा होने पर एलर्जी से प्रभावित भाग की धुलाई भी करें।
और इसके अलावा जिन्हें फंगल एलर्जी या संक्रमण है, वो हरड़ के फल और हल्दी के लेप से तैयार प्रभावित भाग पर दिन में दो बार लगाएं। इस लेप का इस्तेमाल जारी रखें तो आपको इसका फायदा मिलेगा। मुंह में सूजन होने पर हरड़ के गरारे करने से भी फायदा मिलता है। और अगर किसी को मसूड़ों की सूजन हो गई है तो हरड़ का लेप पतले छाछ के साथ मिलाकर गरारे करें, इससे मसूड़ों की सूजन में लाभ होगा। दिन में दो तीन बार इस प्रयोग को कर सकते हैं। अगर किसी के दांत दुख रहे हैं उस पर भी हरड़ का चूर्ण लगाएं, उसमें फ़ायदा होगा। और हरड़ स्वास्थ्यवर्धक टॉनिक भी है। इसके प्रयोग से जहां पर पेट संबंधी समस्याएं दूर होती हैं वहां पर बाल काले, चमकीले और आकर्षक होते हैं। और हरड़ के फल को नारियल तेल में उबालकर लेप बनाएं, इसे बालों पर लगाएं और तीन से पाँच ग्राम हरड़ पाउडर एक दिन में सेवन भी करें, बाल आपके काले होंगे। और हरड़ का नियमित रूप सेवन करने से वजन कम होता है, पाचन ठीक होता है, गैस एसिडिटी की समस्याएं दूर होती हैं और धीरे-धीरे आपका मोटापा भी दूर हो जाता है। तो आप नियमित इसका प्रयोग कर सकते हैं। और अगर कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या है तो कमेंट्स में लिखकर उसका समाधान ले सकते हैं। मिलते हैं आयुर्वेद की ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ।